क्या हाले आप सबके आज मैं आपके लिए हरी मिर्चे कीमे की रेसिपी देकर आई हूं जो आप से मैं शेयर करूंगी इसके लिए मुझे क्या चीज़े चाहिए यह तक्रीवन मैंने 1.5 किलो कीमा ले लिए हाथ का कुटाव आई है इसमें नमक जाएगा कुटी विलाज मिर् और लसा नद्रग यही इन मसालों से बस यह कीमा हमारा तयार होगा इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कीमा फ्राइ करने लगी हूं उसके बताऊंगी कितनी इसमें प्यास डलेगी और कितनी हरी मिर्चे वह आप नोट करिएगा तो चले रेसिपी स्टार्ट करतें इसमें तक रीवन 6-8 टेबल स्पून जो है ओयल जाएगा इवा का उसके बाद मैं आपको बता रही हूं क्या करना है रीवन 8 टेबल स्पून मैंने इवा के ओयल के डाल दियें इसमें और एक जरा सी स्लाइस हुई भी प्यास मैं इसमें डाल रही हूं ताके तेल की हीख खतम होज कीमा हुए उसके उसके बाद जैसे ही लाल ओगार ऑद है कीमा क्यमा शामिल पहर दूंति हम प्यास मेरी लाल हो रही है और अब मैं इसमें कीमा शामिल थोड़ा करके हाथ तक उटावर कीमा है ये और इसका नाम है हरी मिर्चे कीमा तो देखेगा ये किस तरह बनता है ये जाहिर सी बात है ये हरी मिर्चे कीमा है तो इसमें हरी मिर्चों का ही काम होगा जादा अब इसको मैं इतना भूनूंगी कि इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और इसका एक्स्ट्रा वाटर जो है वह सारा ड्राइँ हो जाएगा फिर मैं आपको बताओं गी इसके अंदर मैं क्या शामिल करूंगी ते कलर चेंज हो गया है कीमे का बिल्कुल ये भून चुका है और इसका एक्स्टा वाटर भी निकल गया है तो अब मैं इसमें तक्रीबन ये वाले दो टेबलिस्पून भरके रसन अद्रक के शामिल कर रही है ये देखें रसन अद्रक डालके बूझे अब मैं भूनेगे अची तरह स्पूप फिर इसमें जो मसाले शामिल करूंगी वह मैं आपको बता रही है तक्रीबन कवाटर टीटीज систем ये देखेंह ये मैं शामिल तरही है उसमें आप इसके बाद मैं कुटी मिर्चे डालूंगी तक्रीबन 1 टेबल स्पून मैं इसमें पिस्टी भी मर्चे डालूँगी और 2 टेबल स्पून इसमें खुटी भी मर्चे डालूँगी उसके बाद ये सिर्फ प्याज और हरी मर्चो से रडी होगा यह चीजे मैंने डाली है और तक्रीबन 1 टेबल स्पून में जीरा शामिल करके बस इसको भूनूंगी भूनने के बाद गलने के लिए इतना पानी डालूंगी तक्रीबन एक गल्लास तो कि यह मोटा कीमा है हाथ का फुटावा तो टाइम लगेगा गलने में तो तक्रीबन ए बस और इसको अब मैं अच्छी तरह मसालों को भूनूंगी और उसके बाद गलने के लिए पानी डाल दूंगी इतना के एक ग्लास पानी में यह कीमा गल जाएगा आठ से दस यह खाली मिर्चे यह भी मैं इसे शामिल कर रही हूँ बस इन खोड़े से मसालों में यह कीमा हमारा रेडी होगा और जो कि बहुत ही मज़े का बनता है तो बस आप देखते जाएं और मैं क्या कर रही हूँ अगे देखें कितना भुन चुका है कि ओईल मेरा सेपरेट हो गया है यह देखें अब मैं तकरीवन एक से डेल ग्लास पानी से शामिल करूँगी क्योंकि यह हाथ का खुटावा कीमा है तो गलने में थोड़ा टाइम लगेगा तो मैं एक से डेल ग्लास की वाले पानी इसमें शा कोई सी और तो लुकि और यह मैं आपको दिखाऊंगी तकरीवन डेज़् ग्लास मैंने फानी शामिल कर दिया बस अब इसी में मेरा कीमा गल जाएगा और जब थोड़ी सी कीमे में कसर रह जाएगी थिर मैं इसमें प्यास शामिल करूँगी प्यास मैंने कितनी शामिल करी है वो मैं आपको बताऊंगी जब तक मैं कवर कर रही है इसको गलने के लिए देखें कीमा हमारा फोड़ा था गल चुका है और कच्छा पक्का हो गया थोड़ा तो बस अब मैं इसमें प्याज शामिल कर रही हूँ प्यास मैं इतनी लूँंगी अगर देर्ड किलो कीमा है तो तकरीवन फॉना किलो मैं प्यास लोँगी इसमें आदा किलो और उससे एक पाउज जादा तो यह देखें कीमा हमारा थोड़ा गल चुका है तो तक्रीवन 5 से 5 छोटी जो है प्यास मैंने ले लिए जिसको स्लाइस में काट लिया और अब मैं ये कीमा में शामिल कर रही हूँ जितना कीमा होगा उससे उसकी आदी प्यास जाएगी इसके अंदर अब आप ये अपने हिसाब से देखिएगा तो जितना कीमा है मैं कीमा अगर डबल है कीमा तो उसका एक हिस्सा जो है मैं प्यास का डालूँगी मतलब अगर एक किलो कीमा है तो आदा किलो प्यास जालेगी इसके मुझे कम लग रही है तो मैं सारी प्यास इसमें शामिल कर रहे हैं जिसमी मैंने काटी थी बस ये थोड़ी सी soft होगी तो फिर मैं इसमें हरी मर्चे आपको दिखाऊंगी कितनी डालनी है अब इसको cover कर रही हूं जब तक ये प्यास soft हो रही है आदि देखिए कीमे में मैंने प्यास शामिल कर दी है और जैसे ही मेरी प्यास soft होगी किर देखें कि यान से 20 जद्वी इसको मैं मोटा मोटा काट रही हैं और इसमें डालना बहुत जारूरिये है इसकी मैं काट डी अशेड़ी City मीर्चिए मैंने हरी मिर्चे मैंने डाल दियें बस अब ये थोड़ी सी सौफ्ट होंगी, फिर मैं आपको बताओंगी कि इसमें क्या शामिल करने वाली हैं कि देखें हरी मिर्चें प्यास और कीमा सब हमारा मिक्स हो गया है इस फॉर्म में आकर मैं अब भर के एक प्याली दही की डालूंगी इसमें शामिल करूंगी तो मैं आपको दिखा रही हूं कितना दही ले रही हूं यह देखें तक्रीबन एक प्याली मैंने दही ले लिए इसको अच्छी तरह फेंट के मैं इसमें मिक्स करूंगी दही फेंट के डाला करें यह देखें हरी मिर्चें कीमा प्यार सब मिक्स हो चुका है बस अब मैंस में हलका सफानी डाल के इसको थोड़ा सब बूनूंगी और हलका सफानी डाल के इसको दम पे हरी मिर्चें हरधनिया गरम मसाला यह दाल के आपको देशाउट करके इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी बहुत मज़े का कीमा बनता है यह हरी मिर्चे कीमा इसमें दम पे हरी मिर्चें भी जाएंगी हरधनिया और गरम मस अची तरह इसको भून लिया है मैंने दही डालके भी इसको जड़ा सा पाउ ग्लास पानी डालकर इसको मैं जो है इदम पे छोड़ रही है और इसके बाद को डिश आउट करके फाइनल लुक दिखाऊंगे आपको आदा ग्लास अक्रीवन पानी डालके मैंने इसको पांच से दस्मेंट के लिए दम पे रखना है और इसके उपर डिश आउट करके दम पे जो है हरी मिर्चे तो यह देखें मैंने आदा ग्लास पानी डालके इसको पांच से दस्मेंट के लिए दम पे रख दिया है जब तक हमारा ओल सेपरेट हो जाएगा उसके बाद मैं आपको डिश आउट करके इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी उपर से मुझे हरी मिर्चे हरा धनिया और गरम इसको डिश आउट करूंगी यह देखें इसकी कंसिस्सेंस ही ना जादा गाडा है ना जादा पतला है बस इसको हल्का सा फाइं डालके थोड़ा सा फाइं से दस्मेंट पकाना है और इसके बाद मैं इस आउट करूंगी कवर कर रही है जब तक रेडी हो चुक है हमारा कीमा द्समें आपको फाइनल लुक दिखाऊंगी इसका अब तो यह देखें फ्लेम आउफ कर दिया है मैंने बस अब मैं डिशाउट करके इसका final look दिखाऊंगी आपको oil हमारा separate हो गया है कीमा भी भून चुका है थोड़ा सब इसको जो है half glass पाणी डाल कर मैंने इसको धीला सा रख दिया बस अब दम पे क्या क्या डालूंगी मैं आपको बिशाउट करके उसके उपर दिखाऊंगी क्या डाल रहीं cover कर रहीं ये ready हो चुक है हरी मिर्चे कीमा तो ये देखें उसका final look हरी मिर्चे कीमे का और जब तक हरी मिर्चे कीमे में हरी मिर्चे निन दर आए तो वो कीमा नहीं कहलाएगा तो इसलिए उपर से मैंने जो हरी मिर्चे हरा दनिया से गाज दानिश करा इसको साथ में बचे हमारे जो है दही खाते ये पूरा एक्स्टार बना दिया है मैंने तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा सब्सक्राइब करें दोस्तों में शेयर कीजएगा जिसी मोपनी नई वीडियो के साथ अब तक के लिए लापिस